नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, खूनी बवासीर को जड़ से ख़त्म करे अगर आप अनार का प्रयोग करेंगे, वो कैसे करना है ये हम आपको बता रहे हैं। तो आज हम जो आपके लिए जानकारी लेकर के आए हैं वो खूनी बवासीर से जुड़ी हुई है। बवासीर एक ऐसी बीमारी है जो किसी भी उम्र के व्यक्ति को हो सकती है। बवासीर होने का सबसे बड़ा कारण है कब्ज। अगर किसी को लंबे समय तक कब्ज रहे तो इससे बवासीर का जन्म होता है। बवासीर में होने वाला दर्द असहनीय होता है। बवासीर दो तरह की होती है, बाहरी एवं भीतरी। भीतरी बवासीर में मस्से अंदर होते हैं जो दिखाई नहीं देते हैं और इसमें पीड़ा अधिक होती है। इसमें गुदा के अंदर काफ़ी खुजली होती है, जबकि बाहरी मस्से दिखाई देते हैं और इनमें सूजन होती है और कई बार मल के साथ खून भी आता है। इसे ही खूनी बवासीर कहते हैं। तो आज हम आपको इस अपने वॉइस ओवर के माध्यम से बता रहे हैं कि आपने अनार का किस तरह से प्रयोग करना है कि आपको खूनी बवासीर से छुटकारा मिल जाए। अनार के सेवन से हमारे शरीर में खून की कमी दूर होती है, पेट नर्म रहता है, मूत्र लाता है और अनार का फल हृदय रोगियों को बहुत ही फायदा पहुंचाता है। अनार हमारे शरीर के प्रत्येक अंग को पोषण देता है। अनार को सबसे स्वास्थ्यवर्धक फल माना जाता है और जो पोषक तत्वों से भरा हुआ खजाना होता है। इस फल में भरपूर मात्रा में फाइबर एवं विटामिन सी पाया जाता है। इसके अलावा इसमें एंटीऑक्सीडेंट एवं एंटी एजिंग गुण पाए जाते हैं जो हमारी सुंदरता को बढ़ाता है और हमारी झुर्रियों को खत्म कर देता है। इसमें विटामिन ए, सी, ई एवं फोलिक एसिड पाया जाता है। तो आइए जानते हैं कि हमें अनार का किस तरह से प्रयोग करना है और हमारी खूनी बवासीर को जड़ से ख़त्म करने में कैसे मदद करेगा। आपने अनार के छिलकों को सुखाकर चूर्ण बना लेना है और इसका एक चम्मच लेना है। एक चम्मच ही चीनी लेनी है आपको। दोनों को मिलाकर पानी के साथ दिन में दो बार सेवन करना है। इससे आपको खूनी बवासीर में बहुत ही लाभ मिलेगा। आप अनार के छिलकों के चूर्ण का आधा चम्मच लें और इसे ताज़े पानी के साथ सुबह शाम सेवन करें। इससे भी खूनी बवासीर में बहुत जल्दी आराम मिल जाता है। आपने अनार के रस का आधा कप लेना है। इस रस के साथ मिश्री का सेवन करना है। आप चाहें तो अनार के रस में भी मिश्री को मिलाकर पी सकते हैं। इससे भी आपको खूनी बवासीर में बहुत आराम मिलेगा। आप अनार के छिलकों का चूर्ण का एक चम्मच लें और इसमें एक चम्मच बूरा मिलाकर दिन में दो बार सेवन करें। इससे भी आपको खूनी बवासीर में बहुत लाभ मिलेगा। इसके अलावा आपने अनार के पेड़ की जड़ लेनी है और इसे एक गिलास पानी में अच्छे से उबाल लेना है। तब तक ये आधा न रह जाए तब तक उबालना है आपको। और इस काढ़े में चुटकी भर सौंठ का चूर्ण मिला लेना है।
इस काढ़े को दिन में दो से तीन बार सेवन करना है, आपको खूनी बवासीर में बहुत ही आराम मिलेगा। आप इसके अलावा एक मीठा अनार लें क्योंकि इसका छिलका शीतल होता है, और एक खट्टा अनार लें क्योंकि इसका छिलका रुक्ष होता है, और इन दोनों छिलकों का अर्श लें, ये बवासीर में बहुत ही आराम पहुंचाता है। अनार के पत्तों को उबालकर काढ़ा बना लें आप और इसका एक से दो चम्मच सुबह शाम पिएं, इससे भी खूनी बवासीर में बहुत ही आराम मिलता है। दोस्तों, आप सभी के लिए ये जानकारी हम लेकर के आए थे। देखा आप सभी ने कि अनार के किन किन चीज़ों का भाग का पार्ट्स का प्रयोग करके अपने खूनी बवासीर से राहत पा सकते हैं आप। इसी से रिलेटेड आज का हमारा ये वॉइस ओवर था। अगले वीडियो में हम आप सभी के साथ जब जुड़ेंगे तो एक और नई जानकारी होगी आप सभी के लिए। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।